नमस्कार स्वागत है आपका यूट्यूब के इस चैनल मेगा एडवाइजर में अगर आप भी शेयर मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं शेयर मार्केट में एकाउंट खुलना चाहते हैं और जरौधा में एकाउंट खुलना चाहते हैं तो आपके लिए यह वीडियो काफी होने वाला है इस वीडियो के माध्यम से आप घर बैठे बीना किसी की साहता से ऑन-लाइन और भी मोबाइल से अपना एकाउंट बरही ही आसानी से खोल सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए वीडियो सुरूप करने के पहले एक नजा डालते हैं कि जरूरत हमें अकाउंट खुलने के लिए हमें किन-किन डॉकमेंट की जरूरत परेगी तो आइए एक नजार जालते हैं कि कौन-कौन से डॉकमेंट हमें इसके लिए जरूरी होंगे डिमेट एकाउंट खुलने के लिए सबसे पहला जो जरूरी रेक्मेंट है वो है पैन काड़, दूसरा है एड्रेस प्रूफ के तौर पे आपके पास अधार काड़, बोटर आईडी या ड्राइवी लाइसेंस होना चाहिए तिसरा है बैंक प्रूफ, बैंक प्रूफ में वैसे तो कैंसिल चेक का डिमांड होता है पर आपके पास चेक नहीं है, तो आप बैंक का स्टेटमेंट से भी काम चला सकते हैं, अगर आपका मॉबाइल के सांथ लिंक होना चाहिए, उसपर OTPI आगा तो यह आप भिरिफाई कर पाणिंगे अधार से अगर आपका मॉबाल में नंबर नहीं नहीं पता है अगर आपका मॉबाईलन career च्ञिंज कराना है तो यह सारी information में चैनल के वीडियो में मिल जाएगे आपको प्ले लिस्ट में आधार वाले वीडियो में आप देख सकते हैं उसके बाद आपके पास फोटो होना चाहिए और आपके पास होना चाहिए जिसको आपको अपलोड करना होंगे जिरोधा में एकाउंट खोलने का लिंक हमारा डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको कुछ इस टाइप से प्याज खोलने को मिलेगा जब आप स्कॉल डाउन होंके नीचे आएंगे तो यहां पर देखिए साइन अप नाव का अप्सन दिखाई दे रहा है तो यहां से आपको साइन अप करना है उसके बाद आपको यहां पर फूल नेम पुछा जा रहा है और इमेल पुछा जा रहा है तो इमेल और फूल नेम देने के बाद आप कंट्निव पर क्लिक करेंगे तो आपके एक इमेल पर भी ओटी पी आएगा उसको भी आपको टाइप करके कंट्निव करना है देन आपको यहाँ पे आपका pen number मांगा जाएगा और date of birth मांगा जाएगा तो pen card से आप अपना यहाँ पे pen number लिख देंगे और date of birth जो है pen card में है वो आपको यहाँ पे select करके आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एक check box लिखा हुआ है कि the pen cannot be change later करके हुगा है तो यहाँ पे आपको check कर लेना है और नीचे जो continue वाला option दिखाई दे रहा है आपको continue पे click करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका उपर नाम लिख के आजाएगा और यहाँ पे step 1 दिया हुगा है आप देखिए यहाँ पे step जो 1 है आपको बहुत ध्यान से देखने वाली चीज़ है यहाँ पे दो अपसन आपको दिखाई दे रहे हैं equity और community का charges जो है 200 रुपया होता है और community का charges होता है 100 रुपया account फॉलने के लिए तो अगर आप community में trade करना नहीं चाहते हैं तो यहाँ से आप uncheck भी कर सकते हैं otherwise दोनों को check करेंगे तो आपको 300 रुपया का payment करना होगा तो चलिए मैं यहाँ पे दोनों को select करके 300 रुपया payment करता हूँ payment करने के लिए आपको देखिए UPI का दिया हुआ है और यहाँ पे net banking या card के थुरू भी आप payment कर सकते हैं तो जो भी आप eligible हो आप यहाँ से payment कर सकते हैं हो सकता है आपको थोड़ा बहुत problem हो रहा हो तो आप क्या करेंगे सबसे पहले जो आप Chrome यूज कर रहे होंगे तो इसको desktop version में कर लेंगे ताकि आपको जो सारे details है ठीक ठीक से दिखाई दे पाए तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मेरा 200 रुपया का community मैंने डिसलेक्ट कर दिया था बाद में और 200 रुपया का यहाँ पे successfully payment हो गया होगा है उसके बाद जो next step है वो बहुत important है यहाँ पे देखिए share अधार details with digital locker यहाँ पे लोग confuse करते हैं और maximum लोग यहीं पे गलती करते हैं तो आपको connect to digital locker पे जाना है और जैसे ही आप यहाँ पे click करेंगे तो आपको यहाँ पे अधार अभलिक mobile number करके option हैगा तो यहाँ पे आप अधार number type करके continue पे करेंगे अगर आपका digital locker में account है तो कोई बात नहीं है अगर नहीं भी है तो कोई दिग्कत नहीं है आप अपना यहाँ अधार number simply type करके continue पे click करेंगे कभी-कभी mobile number के लिए यहाँ पर टाइप करने से कभी-कभी problem हो जाता है तो मैं prefer करता हूँ कि आप अपना अधार नमबर ही टाइप करके continue करें अधार नमबर टाइप करने के बाद आपके पास एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर आपको टाइप करना है और continue पर क्लिक करना है यहाँ पर देखिए आपका जो डिजी लोकर का अकाउंट हो successfully sign-on हो गया है और यहाँ से देख सकते हैं आपको डिनाव या अलाव का आप सना रहा है यानि कि जिरोधा के साथ अपना आपको यहाँ से पूछा जाएका share copy of your अधार नंबर मतलब अधार का जो भी आपका details हो जिरोधा के साथ share करना है तो यहाँ पर देखिए मैं recommend करूँगा कि आप अपना desktop version में mobile से जो भी आप यूज कर रहे होंगे आपको यहाँ पे desktop version में यूज कर लेना है देख पा रहे हों कि अल्यदी मैं मेला desktop मोड में ही है तो यहाँ से हमको share करने के बाद आपका एक next page open होके आएगा उपर आपका अधार का सरा details आ जाएगा और नीचे पे आपको कुछ जो information मांगा जा रहा है नेक्स्ट आपका bank का कुछ details मांगा जा रहा है जैसे कि branch आए फिसी और bank account number और confirm account number यह कुछ और details आपसे मांगा जाएगा जैसे कि annual income मेरे case में below 1 लाक है तो 1 लाक मैं select कर देता हूं टेडिंग experience आपके पास है तो आप देख सकते हैं दरवाज new पे click कर रहें देंगे उसके बाद आप से पुछा जा रहा है कि politically exposed अगर मतलब आप political से आपका कोई relation है तो आप yes करेंगे या दरवाज no कर देते हैं उसके बाद your occupation पुछा जा रहा है आप अपना दे सकते हैं अ एक box में check करके यहाँ पर जो दिये हुए continue बटन पर आपको click करना है उसके बाद एक step होता है IP भी करके यहाँ पर क्या है कि आपका एक video recording जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एक code है जैसे 5250 जैसे example के लिए मैं बता रहा हूं और यहाँ पर जो आपको एक blank करना पड़ेगा इसमें कभी-कभी क्या होता है कि mobile से जो front camera है वो open नहीं हो पाता है तो आप यहाँ से option में जाईएगा तो वहाँ से check कर लिजेए कि आपका front camera enable है या disable है अगर disable है तो आप enable कर लिजेगा और एक blank page पे आपको code लिखके एक video recording करना है और उसको save कर लेना है उसके बाद आपका verification हो जाएगा देन आपका आप जो document है उसको upload करने की बारी आ गई है तो यहाँ पर देखे सकते हैं bank proof मंगा जा रहा है तो bank proof में जैसे कि मैंने बताया cancels check upload कर सकते हैं यहाँ पर देखिया हाँ से आप select करके upload कर सकते हैं उसके बाद आपका income proof देना है यह optional है अगर आपका community का account है तो अब देना परेगा दरवाई इसको आप छोड़ सकते हैं आप signature यहां से upload कर देंगे और उसके बाद आपका pen card का जो कॉपी है उसको photo किंच के आप upload कर सकते हैं या तो आप camera की मदद से आप direct उसको photo किंच के upload कर सकते हैं या फिर आपके mobile में है तो यहां से आप जाके option लेके upload भी कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है उसके बाद आपको e-sign equity पर click करना है तो उसके बाद आपको पूछ रहा है कि use your अधार number to digitally signing the application from online instantly मतलब क्या है कि आपका application तो upload हो गया सारा कुछ हो गया लेकिन उसको verification भी करना पड़ेगा तो verification जो है अधार के साहता से आप कर सकते हैं यहां पर continue पर click करेंगे तो यहां पर आपको एक next page open होके आएगा यहां पर जो checkbox में check कर देना है आई hereby authorized करके जो दिया हुआ यहां पर check करके यहां पर आपको अपना अधार number लिखना है अधार number type करके send OTP के click करेंगे यहां पर जो agree वाला checkbox है उसको check करके proceed e-sign कर लेंगे देन थोड़ा सा processing होगा उसके बाद और आपके mobile पर जो OTP आएगा अधार में जो registered verification message आएगा उसमें आपका document का photo copy मतलब जो भी आपने upload किया है उसका copy होगा यहां से आप continue करेंगे उसके बाद एक mail में एक security code होगा उसको यहां पर type करके सब्सक्राइब तो अब आपको इंतजार करना है जिरोधा का एक mail का उसमें आपका user ID होगा और उस user ID के सहता से आपको एक काईट बाई जिरोधा application होता है उसमें login कर लेना है और उसके बाद आपको passport बना लेना है उसके बाद आप trading कर सकते हैं और जो है अपना पैसा बना सकते हैं आसा करते हैं कि आप अपना जो जिरोधा का account है आप open कर पाएंगे घर बैठे mobile से इसके बाद भी आगर आपको कोई समस्या है कोई परसानी है कोई problem है तो आप comment में बताएं मैं उसका जो solution जल से जल देने का कोशिश करूँगा तो धन्यबाद बाई बाई टेक क्यार